युद्ध की तैयारी। शकुनी से द्यूत में हारने के बाद पांडवों को बारह साल वनवास और एक साल अज्ञातवास में रहना था। ये समय खत्म होने के बाद उन्होंने कौरवों से इंद्रप्रस्थ लौटाने की मांग की, परंतु दुर्योधन ने उस मांग को ठुकरा दिया।
हाँ, मुझे यह मंजूर नहीं। मैं तो इन्हें सुई के अग्र जितनी भी भूमि नहीं देने वाला।
दुर्योधन उन्हें एक सुई के अग्रज जितनी भूमि भी देने के लिए राजी नहीं था। मध्यस्थी करने वाले श्री कृष्ण वहां से खाली हाथ लौट आए। अब युद्ध निश्चित था। पांडव और उनके मित्र राजाओं ने हस्तिनापुर से युद्ध करने की घोषणा की। धृतराष्ट्र ने अपने समर्थक राजाओं को बुलाया। उस सभा में कर्ण ने सेनापति पद की मांग की, परंतु पितामह भीष्म ने उस मांग को ठुकरा दिया।
हे महावीर भीष्म, जब तक आप कौरवों का सेनापति भार संभाल रहे हैं, मैं युद्ध में भाग नहीं लूंगा। युद्ध से निगडित किसी भी बात में मैं दखल नहीं दूंगा।
कौरवों और पांडवों की सेना में दस दिन तक घमासान युद्ध हुआ। दसवें दिन अर्जुन के बाणों से पितामह भीष्म शरपंजर हो गए। उनके सारे शरीर पर बाण लगे हुए थे। सूर्यास्त के बाद कौरव और पांडव पितामह भीष्म से मिलने आए। पितामह बाणों की शैया पर लेटे हुए अंतिम सांसें गिन रहे थे। उन्होंने कर्ण की ओर देखा। उनकी आंखों से अश्रु निकल आए। कर्ण आगे बढ़ा।
महाबाहो भीष्म, आपने हमेशा मेरी अवहेलना की है, मुझे नीचा दिखाया है, पर अब मेरे लिए आपकी आंखों में आंसू क्यों है?
भीष्म ने बाकी सभी लोगों को वहां से जाने के लिए कहा और एकांत में
कर्ण, तुम किसी सारथी के पुत्र नहीं हो। कुंती तुम्हारी माता है और सूर्यदेव तुम्हारे पिता। मैंने कभी तुम्हारा तिरस्कार नहीं किया, अवहेलना नहीं की। तुम्हारा पांडवों से, अपने सगे भाइयों से किया द्वेष मुझसे देखा नहीं जाता था। मेरे कठोर शब्द सिर्फ तुम्हें इस युद्ध से रोकने के लिए ही थे। तुम्हारा हृदय विशाल है, तुम सर्वश्रेष्ठ वीर हो। अपने अपने भाइयों से संधि कर लो। दुर्योधन दुष्ट है, उसका साथ छोड़ दो कर्ण।
पितामह, मैं जानता हूं कि कुंती मेरी माता है, परंतु उसने मेरा त्याग किया। अधिरथ और राधा माता ने मेरा पालन किया। मेरे लिए वही मेरे माता पिता है। दुर्योधन ने जो कुछ भी मेरे लिए किया, मैं उसका ऋणी हूं। मैं उसे धोखा देने की बात सोच भी नहीं सकता। मुझे युद्ध करना ही होगा। मेरा विचार निश्चित है। कृपया मुझे युद्ध करने की अनुमति दीजिए।
पुत्र, भविष्य का लिखा कभी बदल नहीं सकता। नियति के इस खेल में तुम सिर्फ अपनी भूमिका अदा कर रहे हो। अगर तुमने युद्ध करने का निर्णय ले ही लिया है तो मैं तुम्हें सदिच्छा के सिवा और क्या दे सकता हूं। जाओ कर्ण, एक सच्चे योद्धा की तरह लड़ो, कभी कुटिल नीति का अवलंब न करना। जाओ जाओ, तुम्हें श्रेष्ठ वीर की गति प्राप्ति होगी। जाओ।
कर्ण ने पितामह भीष्म को श्रद्धापूर्वक प्रणाम किया और दुर्योधन के पास लौट गया। युद्ध के ग्यारहवें दिन से गुरु द्रोण कौरव सेना के सेनापति बने। कर्ण उनकी मदद कर रहा था।